आज हम बनाएंगे बर्फ़ी की रेसिपी। ये बर्फ़ी सूजी से बनाई है। suji ki barfi खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। इसे बनाना आसान है। कम सामग्री में बनके ये तैयार हो गई है। घर की चीज़ों से हमने इसे बनाया है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे दो cup सूजी। ये बारीक वाली सूजी है। यहाँ पे मैंने दो cup सूजी कढ़ाई में डाल दिया है। अब हम सूजी को ड्राई रोस्ट करेंगे। दो से तीन मिनट तक हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे, जिससे कि सूजी हल्का भून जाएगा। इसके बाद हम इसे घी मिक्स करते हुए भुनेंगे। तो यहाँ पे पहले दो से तीन मिनट तक सूजी को हमने ड्राई रोस्ट कर लिया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके घी डालते हुए इसे मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम इस समय लो कर लिया है। यहाँ पे मैंने आधा cup घी को मेल्ट करके लिया है और इसे थोड़ा-थोड़ा करके सूजी में डालते हुए मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे सारा घी सूजी में डाल के मिक्स कर लिया है इस तरह से, ये देखिए। अब गैस का फ्लेम मीडियम कर लेते हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे भुनेंगे। तो सारा घी सूजी में डाल के इसे मिक्स करने के बाद लगातार चलाते हुए हम इसे दो से तीन मिनट तक और भुनेंगे। सूजी जितनी अच्छी भुनी होगी उतना ही बढ़िया ये बर्फी बनके तैयार होगा। तो जब तक हमारी सूजी यहाँ पे भुनती है तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक cup चीनी। चीनी में ऐड करेंगे एक cup पानी। जितना सूजी लिया है इस बर्फी को बनाने के लिए उसका आधा चीनी लेंगे। दो cup सूजी में एक cup चीनी की चाशनी बना के तैयार करेंगे। स्पेचुला से चलाते रहेंगे जिससे कि चीनी बहुत जल्दी पानी में घुल जाएगी। तो ये देखिए, चीनी पानी में घुल चुकी है। अब हम इसमें थोड़े से केसर के धागे डाल देते हैं, जिससे कि बहुत ही अच्छा कलर हो जाएगा और फ्लेवर बहुत अच्छा आता है केसर से। चाशनी में मिक्स करते हुए अभी हम इस चाशनी को लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक पकने देंगे, क्योंकि हमें ये चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं चाहिए, इसलिए गैस का फ्लेम लो कर लें और इसे तीन से चार मिनट तक पकने देंगे, जिससे कि बहुत ही बढ़िया एकदम चिपचिपी चाशनी बनके तैयार हो जाएगी। तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी और एक तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, चिपचिपी चाशनी चाहिए। तो अब ये चाशनी बन चुकी है।
यहाँ पे सूजी भी हमारी अच्छे से भुन चुकी है। तो यहाँ पे लगातार चलाते हुए हमने सूजी को भुन लिया है। अब गैस का फ्लेम लो कर देते हैं और इसमें ऐड करेंगे मलाई। यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप मलाई ली है। मलाई में दो टेबल स्पून दूध भी ऐड किया है। ये घर की मलाई है जो दूध के ऊपर जम जाती है। वही मलाई हमने इसमें डाला है एक चौथाई कप और इसे अच्छे से सूजी में मिक्स कर लेंगे। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा और कई लोगों की शिकायत होती है कि suji ki barfi टाइट हो जाती है या फिर च्यूई हो जाती है। तो मलाई डाल के आप इसे थोड़ा सा भुनेंगे और इसके बाद इसकी बर्फ़ी बनाएँगे तो बहुत ही बढ़िया एकदम हलवाई जैसी बर्फ़ी बनके तैयार होगी। तो यहाँ पे ये देखिए सूजी को अच्छे से हमने भून लिया है। सभी चीज़ों को हमने मिक्स करते हुए भून लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे चाशनी। चाशनी डालेंगे और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे आधा टेबल स्पून इलायची पाउडर और इसे भी मिक्स करेंगे। लगातार चलाते हुए सूजी में चाशनी को मिक्स करते रहेंगे ताकि गुठलियाँ ना लगे। बीच बीच में इस तरह से हम चलाते हुए गुठलियाँ भी मिक्स करते रहेंगे। और ये देखिए, हम इसे चलाते रहेंगे जैसे जैसे ये मिक्स होता जाएगा, सूजी फूलने लगेगी और चाशनी सोख होने लगेगी। लगातार हमें चलाते रहना है। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन बहुत ही बढ़िया एकदम परफेक्ट बर्फ़ी बनेगी। इसे हम तब तक चलाते हुए मिक्स करेंगे जब तक ये डो जैसा ना बन जाए। तो ये देखिए, अब ये गाढ़ा होने लग रहा है। लगातार हम इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे। ये देखिए, किनारे से छोड़ने लगा है। थोड़ा सा अभी हम इसे और भुनेंगे। तो भुनते भुनते ये देखिए, अब ये किनारे से एकदम चिकना होने लग रहा है, घी छोड़ने लग रहा है, डो जैसा बन गया है। तो अब हम इसे चेक करेंगे कि ये जमने की कंसिस्टेंसी में है कि नहीं। थोड़ा सा स्पेचुला से ये मिश्रण ले लेते हैं सूजी का और इसे ऐसे गोल करते हैं। तो ये गोली बन रही है। तो बस बिना देर किए हुए अब हम इसे जमने के लिए रखेंगे। आप इसे कोई भी ट्रे या प्लेट में जमा सकते हैं। मैं इसे प्लेट में जमा रही हूँ। आप चाहे तो इसे तेल या घी से ग्रीस कर सकते हैं या बिना ग्रीस किए भी ये बहुत ही आराम से निकल जाएगी बर्फ़ी। तो सारा मिश्रण सूजी का प्लेट में डाल दिया है और इसे स्पेचुला की मदद से ऐसे फैला लेते हैं। इसे बिल्कुल एक समान कर लेंगे और एक बराबर में फैलाने के बाद अब हम इसके किनारे सेट कर लेते हैं।
और इसके ऊपर से अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स डाल लें। बिल्कुल छोटे टुकड़ों में काट लिया है मैंने यहाँ पे काजू बादाम पिस्ता को और इसे भी स्पेचुला से ऐसे दबा देंगे ताकि ये इसमें सेट हो जाए। और इसके बाद आप चाहे तो इसे आधे घंटे तक के लिए फ्रिज में रख लें या फिर दो घंटे तक के लिए पंखे की हवा में सुखा लें। ठंडा होने के बाद ये बर्फी जम के तैयार हो जाएगी। अब ये बर्फी अच्छे से जम के तैयार हो गई है। दो घंटे तक के लिए पंखे की हवा में इसे ठंडा कर लिया है और ये अच्छे से जम चुकी है, ये देखिए। अब हम इसे कट करेंगे। चाकू की मदद से इसे काट लेते हैं बर्फी के शेप में। डायमंड या फिर स्क्वायर किसी भी शेप में आप इसे काट लें। और ये देखिए कितने आसानी से कट रहा है। तो इसे हम काट लेंगे। suji ki barfi बहुत ही बढ़िया बनी है, देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और मार्केट में आप इसे खरीद के खाते हैं तो अब इस बार आप इसे घर पे बनाइए। और ये देखिए फ्रेंड्स, कट करने के बाद मैं इसे निकाल के दिखा रही हूँ। एक एक करके हम सारी बर्फी निकाल लेंगे। बहुत ही बढ़िया जमी है, ये देखिए। बनाने में भी आसान है, कोई भी झंझट नहीं है इसे बनाने में। घर की चीज़ों से बन के ये तैयार हो जाती है। जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप ये suji ki barfi बनाइए। बहुत ज़्यादा लागत भी नहीं है इसे बनाने में, कम खर्च में स्वादिष्ट बर्फी बनके तैयार हो जाती है। और ये देखिए एक एक करके मैं सारी बर्फी इस तरह से निकाल के प्लेट में डाल रही हूँ। किनारे के एक्स्ट्रा पार्ट सबको हटा दिया है मैंने और ये suji ki barfi बनके तैयार हो गई है। मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए एकदम परफेक्ट बनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।